स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 49 जो कि क्लास नाइन्थ के लिए है। विषय आपका हिंदी है, जिसमें हम पद की रिवीजन करेंगे, जिसकी डेट आपको 12 नवंबर 2021 दे रखी है। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, अब तक हमने कार्य पुस्तक की विभिन्न कविताओं को पढ़ा। आइए आज के कार्यपुस्तक के माध्यम से कबीरदास रचित पद पर पुनः चर्चा करते हैं। मुँह को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं के ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में, ना तो कोने क्रियाक्रम में, ना योगी बैराग में, खोजी हो तो तुरते मिले पल भर की तलाश में, कही कबीर सुनो भाई साधु, सब श्वासों की सांस में। तो ये आपका पद है, इसका आपको मीनिंग तो अच्छे से पता ही है कि मुझे कहाँ ढूंढ रहे हो, मैं तो तुम्हारे पास ही हूँ, मैं ना किसी देवघर में हूँ, ना मैं किसी मस्जिद में हूँ, ना काबा काबा मस्जिद जो मुसलमान लोग होते हैं उनका प्रसिद्ध पैलास प्रसिद्ध जो होता है प्लेस होता है काबा कहलाता है। और हिंदू का कैलाश होता है, कैलाश पर्वत आप जानते हैं जहाँ पे महादेव का वास है। ना मैं काबा में हूँ, ना मैं कैलाश में हूँ, ना मैं किसी क्रियाक्रम में, यानी कि अगर हम पूजा योग वोग करते हैं उसमें भी नहीं, ना मैं किसी योग में, ना मैं किसी बैराग में। अगर आप मुझे खोजेंगे यानी भगवान को खोजेंगे तो दो मिनट में यानी पल भर की तलाश में मिल जाएंगे। कहीं कबीर सुनो भाई, और जो साधुओं को कहा गया है कबीर की कि वो सब श्वासों की सांस में, यानी जो ईश्वर हैं वो हर सांसों की सांस में मिलते हैं। अब आइए इस पद पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, यहाँ बंदे शब्द क्या क्या अर्थ है? तो यहाँ पे बंदे शब्द का अर्थ है सामान्य आदमी से, तो इसमें आपका घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मिली हुई शब्द के माध्यम से कबीर किसके मिलने की बात कर रहे हैं? कबीर के, ईश्वर के, अल्लाह के, स्वर्ण के या खजाना के? तो मिलने या ढूंढने शब्द से उन्हें ईश्वर या अल्लाह की बात कर रहे हैं, तो आप इसे कर लेंगे। थर्ड है, वह वहाँ साधु शब्द से क्या तात्पर्य है? साधु से यह है कि जो साधना करते हैं, कोई कर्मचारी नहीं है, साधना करने वाला किसान या उपरोक्त में से कोई नहीं, तो इसमें आपका ख ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। आप इसमें खा पे टिक कर लेंगे, साधना करने वाले। फोर्थ क्वेश्चन है, यहाँ क्रियाक्रम से क्या अभिप्राय है? तो आप इसका आंसर करेंगे, कवि के अनुसार क्रियाक्रम का अर्थ है किसी का मर जाने के बाद उसका दाह संस्कार करना, यानी उसकी आत्मा को शांति दिलाना। पांचवा प्रश्न है, कबीर अनुसार पल भर की तलाश में ईश्वर कैसे मिल सकता है? तो कबीर के अनुसार जब तक हमारे अंदर अहंकार भरा हुआ है तब तक हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। जिस दिन हमारे अंदर का अहंकार नष्ट हो जाएगा उस दिन हमें ईश्वर पल भर की तलाश में मिल जाएंगे। छठा प्रश्न है, सब श्वासों की सांस में के माध्यम से कबीरदास जी क्या कहना चाह रहे हैं? तो कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों की सांस में इसलिए कहा है क्योंकि ईश्वर ने ही इस सृष्टि की रचना की है और वह सभी जंतुओं में आत्मा के रूप में बसे हैं एवं आत्मा ईश्वर का ही एक अंश है। सेवन क्वेश्चन है, खोजी हुए तो तुरते मिले, खोजी के लिए किससे, खोजी किसके लिए कहा गया है? तो खोजी ईश्वर की खोज के करने वाले इंसान को कहा गया है, तो आप इसे कर लेंगे।
आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, bye bye guys.